आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कैसे जीओ फोन में डेटा ट्रांसफर कर सकते हो शेर इट यूज करके अगर आपको ये वीडियो में संद आए तो ये रैट बटन दबा कर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में ये बैल आइकन भी दबा देना ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम शेर इट यूज करके इस एंड्रोइट फोन से जीओ फोन में सौंड्स ट्रांसफर करेंगे सबसे पहले आप प्ले स्टोर से शेर इंस्टॉल करके ओपन कीजिए अब आपको left side पे उपर क्लिक करके menu ओपन करना है यहाँ से आपको web share select करना है अब आपको यहाँ से file चूज करना है जो भी आप share करना चाहते हैं मैं यहाँ से कुछ song select करता हूं selection complete होने के बाद आप send पे क्लिक कर दो इस phone से hotspot create हो चुका है अब आपको इस phone से अपना जियो phone connect करना है जियो phone की settings में आकर वाई-फाई सेलेक्ट करें यहां से आपको आना है available networks में यहां gizmogen show हो रहा है connect करता हूँ मैं जो भी आपने अपने share it में नाम रखा होगा वही आपको यहां show होगा अब जियो phone android phone से connect हो चुका है अब आपको जियो phone के browser में जाना है यहां एक IP address टाइप करना है आपको दूसरे phone में आप देखोगे तो आपको IP address मिल जाएगा यह IP address है मैंने यह IP address जियो phone के browser में टाइप कर दिया है ओके करता हूँ मैं अब एक page open हो गया है share it web share का यहां आप देख सकते हैं वो सारी files हमें show हो रही है जो हमने दूसरे phone से share की थी आप अब easily यहां से डाउनलोड कर सकते हैं और इसमें आपका internet data बिल्कुल नहीं लगता hotspot connection से यह sharing होती है इस तरह से आप pictures या videos भी send कर सकते हो उमीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ help मिलेगी आप बताना मुझे comment करके कि क्या आप share it use करते हो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like और share करना मत भूलिएगा और अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो कर लीजिए क्योंकि मैं आपके लिए और भी interesting videos लाने वाला हूँ thanks for watching this video